आज की यह video BA fourth semester education यानी शिक्षा शास्त्र की महासंग्राम होने वाली है, क्योंकि आपकी परीक्षा में जो प्रश्न आने वाले हैं, आपकी परीक्षा कल परसों है, जब भी है, उसमें जो प्रश्न आने वाले वो आज की इस वीडियो से आने वाले हैं, क्योंकि इस वीडियो में मैंने वो सारे क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं जो पिछले वालों, पिछले वर्षों में बार बार रिपीट हो रहे हैं और इस बार आपकी परीक्षा में आने की उम्मीद है। मैं गारंटी और भरोसा दिला रहा हूँ कि ऐसा एक ही दो प्रश्न ऐसे चाहे हों जो आज की इस वीडियो से मतलब कि आपकी परीक्षा से बाहर के आएंगे और बाकी लगभग लगभग जो प्रश्न है इसी वीडियो से आएंगे। और मैं गारंटी दे रहा हूं, फिर से बोल रहा हूं, अगर नहीं आएगा तो आप लोग कमेंट में जो इच्छा आप लिख दीजिएगा, ठीक है। लेकिन वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैंने Question Answer दोनों इंक्लूड किए हैं, ताकि आप लोगों को इधर उधर भटकने की आवश्यकता ना पड़े, ना कोई अन्य वीडियो को देखने की आवश्यकता पड़े। सिर्फ मात्र एक ही ये वीडियो देख लीजिए और जो जो मैं प्रश्न बताऊंगा उसका उत्तर तैयार कर लीजिएगा, और उत्तर आपको इधर उधर जाने की जरूरत नहीं, यहीं पर मिलेगा उत्तर भी, ठीक है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको मॉडल पेपर दिखाऊंगा, क्वेश्चन पेपर दिखाऊंगा कि भैया एजुकेशन जो 4th semester का पेपर होने वाला आप सभी का, उसका पेपर किस प्रकार का आएगा, उसमें किस किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसको भी हम बताएंगे। उसके बाद हम Question Answer की ओर बढ़ेंगे, ठीक है। तो देख लीजिए प्रूफ के तौर पे पिछले वर्ष का है, ठीक है, BA 4th semester 2023 का एजुकेशन यानी शिक्षा शास्त्र का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर। ऐसे ही आप परीक्षा देने जाएंगे तो उसमें भी आपको मिलेगा। और प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन, ये प्रश्न पत्र का नाम है। ये अगर आपकी परीक्षा इसी प्रश्न पत्र की होने वाली है तो आप सभी के लिए महत्वपूर्ण वीडियो है, आप चाहे भारत की किसी भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो, ठीक है। इसी तरह आपको कुछ यूनिवर्सिटी में 2 घंटे का समय मिलता है, कुछ में 3 का मिलता है, ये डिपेंड करता है यूनिवर्सिटी पर, लेकिन पूर्णांक तो 75 का ही रहता है, आप सभी को मालूम है। जब आप जाएंगे परीक्षा देने तो आपको ऐसे ही खंड आ देखने को मिलेंगे, जिसमें अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन लिखा रहेगा। तो अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन सबसे पहले पूछे जाएंगे, फिर लघु उत्तरीय, फिर दीर्घ उत्तरीय, ठीक है। तो इसमें पहले आपको एक नोट दिया जाएगा कि आपको कितने क्वेश्चन करना है, कितने क्वेश्चन का आंसर कितने शब्दों में देना है, उसके लिए कितने नंबर मिलेंगे, पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। इसको पढ़ लेना है, उसके बाद प्रश्न की ओर बढ़ना है। पहला प्रश्न पूछा गया अति लघु उत्तरीय का शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ बताइए। इसमें सिर्फ हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर दिखाने का प्रयास करेंगे। बाकी इन सभी का उत्तर है वो मैंने तैयार कर लिया है, वो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, ठीक है। पक्ष के विकास से क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, आप इग्नोर भी कर सकते हैं। मानसिक विकास नोट नोट कर लीजिए, जो जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ उनको नोट कर लीजिए। मानसिक विकास कई बार आ चुका है, संवेग भी कई बार आ चुका है, ठीक है। अधिगम अर्थांतरण भी कई बार आ चुका है, इसको भी नोट कर लीजिए। अभिप्रेरणा बहुत कम आता है, अधिगम कई बार आ चुका है, अधिगम आएगा पक्का। मानसिक स्वास्थ्य क्या है, ठीक है, इसकी परिभाषा लिखने का आएगा। प्रतिभाशाली बच्चे कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। व्यक्तिगत विभेद, ये भी क्वेश्चन बहुत कम आता है, इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपको अति लघु उत्तर में देखने को मिलेंगे। उसके बाद आ जाएंगे हम खंड बा की ओर, जहाँ पर आपको लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो सेम टू सेम इसमें भी आपको पूरी दिशा निर्देश दी जाएगी, कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में उसका आंसर करना है, आपको पढ़ लेना, ठीक है। तो पहला प्रश्न है भैया, ध्यान से सुन लीजिएगा। पहला प्रश्न है लघु उत्तरीय का कि शिक्षा मनोविज्ञान के कार्य क्षेत्र का वर्णन कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, इस बार भी आएगा, नोट कर लीजिए इसको। जो जो मैं क्वेश्चन बताने वाला हूँ, बता रहा हूँ आपको, ये 99% उम्मीद है कि आएंगे ही आएंगे। अगला प्रश्न है कि सिगमंड फ्रायड के मनोविश्लेषणात्मक विधि का वर्णन कीजिए, बहुत कम आता है, इग्नोर कर सकते हैं। अगला प्रश्न है वंशानुक्रम के नियम की व्याख्या कीजिए, इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार आ चुका है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है शिक्षा में वंशानुक्रम तथा वातावरण की महत्ता का वर्णन कीजिए, ठीक है, ये भी क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, ठीक है। अगला है कि थार्न, ठीक है, टाइट के त्रुटि एवं पर्याप्त सिद्धांत की व्याख्या कीजिए, ये भी बहुत कम आता है। अगला है मंद, मंद बुद्धि बालकों की विशेषताएं क्या है, ये महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है। अगला है शिक्षण का संप्रत्यय की व्याख्या कीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका उत्तर बाकायदा तैयार है जो कि आपको मिलेगा, ठीक है। खंडसा की ओर आ जाएंगे, यहाँ पर आपको दीर्घ उत्तर यानी कि विस्तृत उत्तर देखने को मिलेंगे क्वेश्चन। ऐसे ही आपका पेपर होगा, ठीक है, देख लीजिए पूरा का पूरा पैटर्न, और उसमें आपको दिखा दिया जाएगा कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में आंसर करना है, कितने नंबर मिलेंगे, पढ़ लेना, ठीक है आपको। तो पहला प्रश्न है दीर्घ उत्तरीय का कि शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ बताइए, शिक्षा मनोविज्ञान के उद्देश्य महत्व का वर्णन कीजिए। गारंटी एक हज़ार एक सौ एक परसेंट ये गारंटी वाला क्वेश्चन है, ये पक्का हंड्रेड परसेंट फंसेगा और इसके बारे में अच्छे तैयार कर लीजिएगा। शिक्षा मनोविज्ञान में डिफरेंस, शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ, शिक्षा मनोविज्ञान के उद्देश्य, महत्व, गारंटी कम से कम आपके बारह से पंद्रह नंबर पक्के हो जाएंगे सिर्फ और सिर्फ इस प्रश्न के उत्तर तैयार करने पे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि स्किनर के क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत का वर्णन कीजिए, इसके शैक्षिक, ठीक है, निहितार्थ को बताइए, बहुत कम आता है, इग्नोर कर सकते हैं। समायोजन का अर्थ बताइए, समायोजन की प्रक्रिया, समायोजन में बाधाएं एवं समायोजन को बनाए रखने के लिए उपाय का वर्णन कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये फंसेगा, ध्यान रखेंगे। ओके, अगला कि अभिप्रेरणा का संप्रत्यय क्या है, अभिप्रेरणा के महत्व एवं बालकों की अभिप्रेरित करने के उपाय बताइए। ये क्वेश्चन अस्सी परसेंट इंपॉर्टेंट है, मतलब अस्सी परसेंट उम्मीद है कि आ सकता है, बीस परसेंट नहीं है, ठीक है। तो थोड़ा पढ़ लीजिएगा इसके बारे में जरूर जरूर, ठीक है। तो इस इन सभी का उत्तर बाकायदा मैंने तैयार किया, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं, आपको उत्तर मिलेगा, ठीक है। तो इसी प्रकार का आपको मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेगा जब भी आप परीक्षा देने जाएंगे कल परसों, और उसमें कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे। अब हम आपको ले चलते हैं इस मॉडल पेपर में जितने भी प्रश्न दिए गए हैं उनके उत्तर की ओर, और प्लस इनके अलावा अन्य मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो परीक्षा में बार बार रिपीट हो चुके हैं, इस बार आने की संभावना, उनकी ओर आपको ले चलते हैं, ठीक है। अब हम आ चुके हैं महासंग्राम पीडीएफ की ओर। इसमें आपको कुछ आ, क्वेश्चन ऐसे हैं जो बार बार रिपीटेड हैं, वो आपको जानकारी मिलेगी और इसी वीडियो से सारे के सारे क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएंगे। पहला प्रश्न है कि अपचारी बालक किसे कहते हैं, तो अपचारी बालक की परिभाषा लिखना है। सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे कि वह बालक जो सामाजिक नियम व मान्यताओं के विपरीत कार्यों को करता है। मतलब कि समाज कोई भी होता है, जिस भी सोसाइटी में आप रहते हैं उसके कुछ नियम होते हैं, कुछ कानून होते हैं, कुछ मान्यताएं होती हैं। अगर आप उसके विरुद्ध जाएंगे, उसके विपरीत कार्य करेंगे कोई भी, तो उसे अपचारी बालक कहा जाएगा, ठीक है। और मनोवैज्ञानिक के अनुसार बा, बाल अपराधी की न्यूनतम आयु, यानी कि जो अपराध करते हैं बच्चे, ठीक है, उनकी आयु लगभग सात से आठ ठीक है, सात या आठ वर्ष और उच्चतम ज़्यादा से ज़्यादा अट्ठारह वर्ष तक होती है। ठीक है, यानी कि सात से लेकर अट्ठारह वर्ष के तक के जो बच्चे हैं वो बहुत ज़्यादा अपराधी होते हैं। ठीक है, मतलब सभी नहीं, अगर अपराधी बनते तो ये है उनकी क्राइटेरिया, ठीक है, मनोविज्ञान के अनुसार। ओके, दूसरे शब्दों में बालकों द्वारा किया गया असामाजिक या अवैधानिक कार्य या व्यवहार को बाल अपराध कहा जाता है। यानी जो भी आपके समाज है उसके विरुद्ध जा रहा है, या फिर कोई असामाजिक कार्य कर रहा है, या फिर कोई गलत तरीके से वो पेश आ रहा है और गलत तरीके का काम कर रहा है, तो उसको हम बाल अपराध के अंतर्गत घोषित करेंगे। ठीक है, और बाल अपराध की परिभाषा हमारे प्रमुख विद्वानों द्वारा अलग अलग बताई गई है, जैसे कि हीली के अनुसार परिभाषा है और दूसरे विद्वान जिनका नाम है मार्टिन न्यूमियर, इनके अनुसार भी परिभाषा। तो दोनों परिभाषा आपको पढ़ लेना है। तो चलिए पहले हम हेली के अनुसार परिभाषा जान लेते हैं। हेली ने कहा कि वह बालक जो समाज द्वारा स्वीकृत आचरण का पालन नहीं करता उसे अपराधी कहा जाता है। ठीक है, ये कहा है हेली ने। और मार्टिन ने कहा है कि जो समाज विरोधी व्यवहार व्यक्तिगत तथा सामाजिक विघटन उत्पन्न करता है उसे बाल अपराध कहा जाता है। तो इन दोनों के बारे में आप लोग को मतलब कि दोनों की परिभाषा है, लिख सकते हैं कि इन्होंने, इस विद्वान ने इस प्रकार बाल अपराध की परिभाषा दी है। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि शिक्षण क्या है, शिक्षण के बारे में जानते हैं तो ध्यान से सुनेंगे। प्रायः शिक्षण का जो अर्थ है ज्ञान प्रदान करने से लगाया जाता है। मतलब शिक्षण का अर्थ है कि आपको जो भी टीचर या फिर कोई भी आपको शिक्षा दे रहा है, ज्ञान प्रदान कर रहा है, तो उससे इसका अर्थ लगाया जाता है। बालक को किसी भी ढंग से ज्ञान प्रदान किए जाए उसे शिक्षण शब्द की ही संज्ञा दी जाएगी। वो चाहे आपका एजुकेशन हो या फिर कोई आपको टेक्निकल नॉलेज दी जा रही है या आपको कोई मान लीजिए कि फुटबॉल की नॉलेज दी जा रही है, फिर क्रिकेट की नॉलेज दी जा रही है या फिर किसी अन्य चीज़ की जानकारी दी जा रही है, तो कुल मिला के वो शिक्षण के अंतर्गत ही आएगा। अध्यापक छात्रों को विद्यालय में अधिक से अधिक विषयों का ज्ञान प्रदान करा दें तथा इस प्रकार से ज्ञान कराने में चाहे जिस विधि का प्रयोग करें शिक्षण के अंतर्गत ही माना जाता है। यानी कि जो टीचर बच्चों को पढ़ाते हैं बहुत सारे विषय और अलग-अलग तरीके से पढ़ाते हैं तो उस प्रोसेस को हम शिक्षण कहते हैं। ठीक है, यह शिक्षण के अंतर्गत माना जाता है। यह शिक्षण की परम परंपरागत धारणा है। प्राचीन काल में भी छात्रों के सम्मुख ज्ञान विज्ञान की चर्चा को ही शिक्षण कहा जाता था, परंतु हमें यह ध्यान में रखना है कि जब तक ज्ञान प्रदान करने की क्रिया का बच्चों पर प्रभाव नहीं पड़ता उसे शिक्षण नहीं कहा जा सकता। मतलब अगर आप, आप बता रहे हैं कुछ बच्चा नहीं पढ़ रहा है, फिर किसी वजह पे आप ध्यान नहीं दे रहा है, तो उसको हम ठीक है शिक्षण नहीं कह सकते हैं। और इस कारण ही ठीक है, लंदन का कथन है, यानी प्रमुख विद्वान है लंदन, इन्होंने कहा ज्ञान के प्रतिपादन की विधि की अपेक्षा शिक्षण कहीं अधिक है। ठीक है, ज्ञान के प्रतिपादन की विधि की अपेक्षा शिक्षण कहीं कहीं मतलब ज़्यादा अधिक है या फिर बहुत ही ज़्यादा है। ठीक है, तो इस प्रकार लिखेंगे शिक्षण के बारे में, जो कि महत्वपूर्ण टॉपिक क्वेश्चन था, उत्तर भी जानना ध्यान रखेंगे। ये क्वेश्चन जो मैं आपको बताने दिखाने जा रहा हूँ, ये क्वेश्चन अभी मॉडल पेपर जो मैं दिखा रहा था उसमें पूछा गया था, शिक्षण का संप्रत्यय स्पष्ट कीजिए। तो उत्तर लिखेंगे, शिक्षण का जो संप्रत्यय है, पहला है वो संबंध स्थापित करना है, दूसरा जो शिक्षण का संप्रत्यय है वो वातावरण से अनुकूल करने में सहायता देना, तीसरा जो शिक्षण का संप्रत्यय है वह सीखना, सॉरी सिखाना, और चौथा जो है वो है सूचना प्रदान करना, पांचवा है मार्गदर्शन कराना। इसी तरह बहुत सारे यहाँ पर शिक्षण के अलग अलग संप्रत्यय दिए गए हैं जो कि सिमिलर ही हैं लेकिन अलग अलग हैं, जिनके बारे में आपको तैयार कर लेना कम से कम पाँच से छः पूरे नंबर मिलेंगे अगर प्रश्न आया तो, ठीक है। अगला है कि शारीरिक विकास के बारे में बताइए भैया। तो शारीरिक विकास के बारे में लिखेंगे कि शारीरिक विकास से तात्पर्य सामान्य शारीरिक संरचना, शरीर की ऊंचाई, भार, शारीरिक अवयवों का अनुपात, आंतरिक अंगों, हड्डियों तथा मांसपेशियों का विकास, स्नायुमंडल, मस्तिष्क तथा अंतःस्रावी ग्रंथियों के विकास से। मतलब कि शरीर का विकास का मतलब आपकी लंबाई, आपके और वजन कितना, आपका भार कितना है, ठीक है, आपकी जो बॉडी है मतलब कि जो हड्डियां हैं वो कितनी स्ट्रॉन्ग हैं, उनकी मांसपेशियां कितनी फास्ट बढ़ रही हैं, ठीक है, या फिर आपका माइंड कितनी देर से ग्रो कर रहा है, तो इन सभी पर डिपेंड करता है शारीरिक विकास, यानी कि जो आपको फिजिकली दिख सके और कुछ आप लोग कहें तो उस पर अपना विचार कोई व्यक्ति रख सके, तो इसको कहेंगे हम शारीरिक विकास। तो शारीरिक विकास में सामान्यतः आप लोग जानते हैं शरीर की हाइट बढ़ती है, वजन बढ़ता है, फिर घटता है, ठीक है, हाई हड अंग जो होते हैं वो भी बढ़ते घटते हैं, ठीक है, तो इन सबसे अर्थ होता है शारीरिक विकास का, ठीक है। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे। अगला प्रश्न है कि फिर पिछड़े बालकों का संप्रत्यय स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, आप इसे इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर आपके पास समय है तो ज़रूर पढ़ सकते हैं, मेरे अनुसार इग्नोर कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि पिछड़े बालकों के प्रकार लिखिए। तो पिछड़े बालकों के प्रकार निम्न हैं, जो कि पहला है शारीरिक दोष के कारण पिछड़े हुए बालक, मतलब कि इस प्रकार के बालक वे होते हैं जिनको ज्ञानेंद्रियाँ ठीक से कार्य नहीं करती, जैसे आँख की कमजोरी हो जाती है, ठीक है, बहरापन होता है यानी सुनाई नहीं देता या ऊंचा सुनाई देता है, हकलाते हैं, तुतलाते हैं, आदि शारीरिक दृष्टि से पिछड़ेपन के उदाहरण हैं। तो इनको कहेंगे शारीरिक दोष के कारण पिछड़े हुए बालक। अगला कि मानसिक दृष्टि से पिछड़े हुए बालक, और इसके अंतर्गत आता है जिन बालकों की बुद्धि, ठीक है, बुद्धि लब्धि साठ से कम होती है उन्हें मानसिक दृष्टि से पिछड़ा हुआ बालक कहते हैं। इसके अंतर्गत मंदहीन, मूढ़ तथा जड़ बुद्धि के बालक आते हैं। बहुत ही पॉपुलर टॉपिक है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन भी ध्यान रखेंगे। अगला कि संवेगात्मक दृष्टि से पिछड़े बालक, तो इस प्रकार के बालक को माता पिता, अभिभावकों तथा शिक्षकों से स्नेह सहानुभूति नहीं मिलती है और सब और से तिरस्कार मिलता, मतलब सब लोग इसे ठुकरा देते हैं। अतः उनमें चिंता, तनाव, निराशा तथा उदासीनता आदि के भाव दिखाई देते हैं, जिसको आप लोग बोलते हैं अनाथ, ठीक है। तो उनका ना तो कोई सपोर्ट करने वाला था, ना रिलेशन वाला, ना कोई अभिभावक होता, ना कोई टीचर होता, ना पेरेंट्स होते हैं। तो वो इन सभी चीज़ों से घिरे हुए होते हैं, चिंता, तनाव, निराशा से, ठीक है। तो ये भाव दिखाई देता तो उसे हम कहते हैं संवेगात्मक दृष्टि से पिछड़े हुए बालक।
अगला है, ठीक है, वातावरण और परिस्थितियों के कारण पिछड़े बालक। कुछ बालक परिवार की आर्थिक परिस्थितियाँ या फिर परिस्थिति तथा सामाजिक और सांस्कृतिक वातावरण ठीक न होने के कारण समान बुद्धि के होते भी पिछड़े जाते हैं। मतलब कि उनके पास फाइनेंशियल स्ट्रॉन्ग नहीं होते हैं और उनके जो रीति रिवाज हैं, ठीक है, उनको ध्यान में रखकर चलना होता है, इसलिए वो पिछड़े रह जाते हैं। उनके पास अच्छा खासा नॉलेज होता तब भी, ठीक है। और शिक्षा के अभाव से पिछड़े हुए बालक, इसमें वे बालक समान, ठीक है, वे बालक आते हैं, वे बालक समान बुद्धि के होते हुए भी किन्हीं कारणों से स्कूल में शिक्षा नहीं प्राप्त कर पाते या उनका पढ़ने लिखने का कार्य असुविधा या अभाव के कारण पीछे रह जाता है। ऐसे बालकों की और कोई ध्यान भी नहीं देता है, ये पिछड़े, ठीक है, वे पिछड़े जाते हैं, जिसको हम लोग शिक्षा के अभाव से पिछड़े बालक कहेंगे। कोई लोग फाइनेंशियल वजह से नहीं पढ़ते हैं और कोई लोग अच्छा उनका स्कूल नहीं मिल पाता है, ठीक है, और कोई लोग पढ़ना नहीं चाहते हैं, तो इस तरीके के आ जाते हैं शिक्षा के अभाव से पिछड़े बालक, ठीक है। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे पिछड़े बालकों के प्रकार के बारे में। महत्वपूर्ण प्रश्न आने की पूरी उम्मीद है, ध्यान रखेंगे। अगला कि प्रतिभाशाली बालकों की विशेषताएं बताइए। जो प्रतिभाशाली व्यक्ति होते हैं या फिर बालक होते हैं, उनकी कुछ विशेष चीज़ें होती हैं उनके अंदर, उसके बारे में जान लीजिए। तो पहला है विशाल शब्दकोश, मतलब बहुत सारे शब्दों के बारे में, वर्ड्स के बारे में उनको नॉलेज होती है। दूसरा मानसिक प्रक्रिया की तीव्रता, कोई भी सोचना है या फिर कोई चीज़ ठीक है, माइंड में कैलकुलेट करना है तो उसकी जो प्रक्रिया होती है बहुत ही फास्ट होती है, ठीक है, सोचने की और समझने की। अगला दैनिक कार्यों में भिन्नता, यानी कि प्रतिदिन जो कार्य होते हैं इसमें डिफरेंस रहता है कुछ ना कुछ। सामान्य ज्ञान की श्रेष्ठता, ठीक है, और अमूर्त विषयों में रुचि, पाठ्य विषयों में अत्यधिक रुचि या फिर अरुचि। तो ये होते प्रतिभाशाली बालकों की कुछ विशेषताएं जिनको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है कि मानसिक रूप से मंद बालकों से आप क्या समझते हैं, ठीक है, तो इसके बारे में पढ़ लीजिएगा, हालांकि बहुत कम देखने को मिलता है क्वेश्चन, लेकिन पढ़ लीजिएगा। अगला कि सृजनशील बालकों को, बालकों की क्या पहचान है, ये भी क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, आप पढ़ भी ली सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि गिलफोर्ड के अनुसार सृजनशील बालक कौन है, तो इन ये प्रमुख विद्वान हैं गिलफोर्ड, इनके अनुसार सृजनशील बालक जो हैं वो हैं नंबर एक पे समस्या के प्रति संवेदना, दूसरा चिंतन की सत्यता और तीसरा शब्द सत्य, ठीक है, सतत्य, और चौथा है साहचर्य सतत्य, और पांचवा अभिव्यक्त सतत्य और छठवां मौलिकता। तो ये हैं गिलफोर्ड के अनुसार सृजनशील बालक। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि आवश्यकता, अंतर्नोद तथा प्रोत्साहन, ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है। थकान, ठीक है, ये भी क्वेश्चन बहुत कम आता है, लेकिन जान लीजिए जब हम कोई कार्य करते हैं तब कुछ समय के बाद ऐसी स्थिति आ जाती है जो हमारी कार्य करने की इच्छा कम हो जाती है एवं हमारा शरीर शिथिल हो जाता है। यानी कि कोई कार्य हम करते होते तो कुछ टाइम के बाद हमें फील होता है कि हम टायर्ड यानी कि थक चुके हैं और उस काम को करने में थोड़ा मन कम लगने लगता है, ठीक है।
और फलतः हम अब पहले से कम कार्य कर पाते हैं, मानो सॉरी पहले से हम कम यानी कि बहुत कम काम कर पाते हैं जब हम थक चुके होते हैं। मन में या फिर मन एवं शरीर की इस अवस्था को थकान कहते हैं, मतलब मन भी थक जाता है और शरीर भी थक जाता है, तो इसको हम कहेंगे थकान। और इसकी परिभाषा अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग दी है, जो कि आपको पढ़ लेना है। अगला प्रश्न है कि पिछड़े बालकों के प्रकार बताइए, जो कि मैंने आपको बता ही रखा है। आदत, जिसको आप लोग हैबिट बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। तो गैरेट जो कि प्रमुख विद्वान हैं, इन्होंने कहा कि आदत उस व्यवहार का नाम है जो अपनी अधिक बार दोहराया जाता है, वह व्यवहार स्वचालित हो जाता है। मतलब आदत का मतलब कोई कार्य आप बार बार कर रहे हैं, ठीक है, तो आपकी हैबिट बन जाती है, ठीक है, दोहराते रहते हैं और वह व्यवहार, ठीक है, आपका स्वचालित हो जाता है, मतलब कि कंटिन्यू रह जाता है। आदतों का निर्माण बचपन अवस्था से ही प्रारंभ हो जाता है। आदतों को सरलता से छोड़ा नहीं जा सकता। अच्छी आदतों से बालक प्रगति कर सकता है तथा बुरी आदतों से पतन की ओर जा सकता है। मतलब कि कुछ चीज़ें होती हैं आपकी आदतें जो बचपन से ही आपके साथ जुड़ी होती हैं, ठीक है, वो आदतें आपकी छूटती नहीं और आदतों को इतनी आसान से छोड़ा भी नहीं जा सकता। और अच्छे जो बालक होते हैं, ठीक है, अच्छी आदतों से वाले बालक जो होते हैं वो प्रगति करते हैं तथा जो बुरी आदतों वाले बच्चे होते हैं उनका पतन हो जाता है, नहीं विनाश हो जाता है, ठीक है, उनका। तो इस प्रकार लिखेंगे आदत के बारे में। अगला कि तनाव या प्रतिबल क्या है, ठीक है, तनाव प्रतिबल के बारे में पढ़ लीजिएगा, भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला है कि दिवा स्वपन कल्पना, ये भी बहुत कम आता, स्मृति ये भी बहुत कम आता। आपकी इच्छा जरूर तैयार करें, ठीक है। बेसिक महासंग्राम वीडियो इसलिए मैंने इंक्लूड किया है। फिलहाल जो मेरे अकॉर्डिंग ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है उनको मैं आपको ज़रूर बता रहा हूँ। अगला जैसे क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि शैक्षिक मनोविज्ञान को परिभाषित कीजिए, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इसके बारे में जानते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की एक अत्यंत महत्वपूर्ण ब्रांच यानी शाखा है। शिक्षा मनोविज्ञान दो शब्दों शिक्षा तथा मनोविज्ञान का संयोग से बना है, ठीक है। शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षा तथा मनोविज्ञान के संयोग से बना है शिक्षा मनोविज्ञान। निसंदेह यानी कि बिना किसी संदेह के शिक्षा मनोविज्ञान शब्द का शाब्दिक अर्थ शिक्षा से संबंधित मनोविज्ञान से। शिक्षा मानव व्यवहार के परिमार्जन से संबंधित रहती है, जबकि मनोविज्ञान मानव व्यवहार के अध्ययन के तौर तरीकों से संबंधित होता है। मतलब कि एक तौर तरीकों पे ध्यान देता है और एक आपके टैलेंट पे यानी कि जो व्यवहार होता है उस पर ध्यान रखता है, उस पर से संबंधित होता है, ठीक है। अतः शिक्षा मनोविज्ञान का शाब्दिक अर्थ मानव व्यवहार के परिमार्जन के तौर तरीकों के अध्ययन के रूप में लगाया जाता है। कि जो मनुष्य है उससे आप कैसे व्यवहार कर रहे हैं, उसके कैसे पेश आ रहे हैं, ठीक है, तौर तरीके से मतलब एक बेटर ढंग से उस रूप में अगर आप आएंगे, ठीक है, उस तरीकों का अध्ययन करेंगे तो आप आएंगे शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत, ठीक है।
और मानव विज्ञान, ठीक है, तथा, ठीक है, हाँ, संबंधित तौर तरीकों से तथा या फिर अतः शिक्षा मनोविज्ञान का शाब्दिक अर्थ मानव व्यवहार की परिमार्जन के तौर तरीकों के अध्ययन के रूप में लगाया जाता है। दूसरे शब्दों में यह कह सकते हैं कि मनोविज्ञान वह शाखा है जो मानव व्यवहार के उन्नयन या परिमार्जन से संबंधित होती है। ठीक है, शिक्षा मनोविज्ञान कहलाती है। तो इस प्रकार परिभाषा लिखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति का उल्लेख कीजिए। ठीक है, ये भी क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, लेकिन पढ़ लीजिएगा तो बेटर ही रहेगा। ठीक है, मनोविज्ञान शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति को वैज्ञानिक मानते हैं। उनका मत है कि शिक्षा मनोविज्ञान विभिन्न खोजों के लिए वैज्ञानिक विधियों को अपनाता है। उनसे प्राप्त निष्कर्षों के आधार पर शिक्षा जगत की समस्याओं का व्यवहारिक समाधान प्रस्तुत करता है। साथ ही विद्यार्थियों की उपलब्धियों के संबंध में भविष्यवाणी भी प्रस्तुत करता है। जैसे कि वैज्ञानिक विभिन्न तथ्यों का निरीक्षण एवं परीक्षण करके उनके संबंध में प्राप्त निष्कर्षों के आधार पर किसी सामान्य नियम का प्रतिपादन करता है। ठीक है, कि कोई भी अधिकारी वो किसी भी चीज़ का निरीक्षण करेगा, परीक्षण करेगा, उसके बाद उसमें से क्या, क्या रिजल्ट निकलता है, क्या निष्कर्ष निकलता है, उसके आधार पे ही वो एक्शन लेगा, उसी के आधार पे अगला वो कार्य करेगा। ठीक है, अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है कि शिक्षा और मनोविज्ञान में संबंध स्थापित कीजिए। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, ध्यान रखेंगे। उत्तर लिखेंगे कि शिक्षा व्यवहार में परिवर्तन लाने को कहते हैं। शिक्षा व्यवहार में परिवर्तन लाने को कहते हैं। व्यवहार में परिवर्तन लाने का तात्पर्य है व्यवहार को आदर्श रूप प्रदान करना। इसी प्रकार से शिक्षा के विभिन्न उद्देश्य हैं, लेकिन किसी भी उद्देश्य की प्राप्त हेतु या आवश्यक है कि व्यवहार में परिवर्तन हो। व्यवहार में परिवर्तन तभी संभव है जब उसके स्रोतों और कारकों का ज्ञान हो। चूँकि मनोविज्ञान के अध्ययन का विषय व्यवहार है और शिक्षा व्यवहार में परिवर्तन है, अतः इन दोनों के आपसी संबंध है। इस प्रकार ही इसका उत्तर लिखेंगे। अगला प्रश्न है शिक्षा मनोविज्ञान के समान उद्देश्य, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसके बारे में आपको जो तैयार कर लेना है। ठीक है, इसमें पहला है जो है वो है कि संगठित तथ्यों, ठीक है, संगठित तत्वों तथा सामान्य नियमों का एक ऐसा संग्रह प्रदान करना जिसकी सहायता से शिक्षक सांस्कृतिक एवं व्यावसायिक लक्ष्यों को अधिक से अधिक प्राप्त कर सके। ठीक है, तो इस प्रकार लिखेंगे। और महत्वपूर्ण प्रश्न है कि शिक्षा मनोविज्ञान का विशेष क्षेत्र बताइए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको तैयार कर लीजिएगा। अगला कि शैक्षिक मनोविज्ञान के अध्ययन की कुछ विधियाँ, उनके बारे में लिखिए। तो पहला विधियाँ है अंतर्दर्शन विधि, दूसरी है निरीक्षण, तीसरी है प्रयोगात्मक विधि, चौथी तुलनात्मक विधि, इसी तरह विकासात्मक विधि। ये सब हैं शैक्षिक मनोविज्ञान को अध्ययन यानी उनके बारे में जानकारी लेने के तरीके, विधियाँ। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला कि विकास की अवस्थाएँ बताइए। ठीक है, तो विकास की अवस्थाएँ भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक्स और क्वेश्चन है, पढ़ लीजिएगा। ठीक है, ओके, तो इसी तरह इस पीडीएफ में मानव विकास से आप क्या समझते हैं, क्या अभिप्राय, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी तैयार कर सकते हैं। ठीक है।
अभिवृद्धि एवं विकास में अंतर बताइए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। उसके बाद आपका आ जाएगा क्रियात्मक विकास कभी कदार आता है, गत्यात्मक विकास कभी कदार ये भी आता है, हमेशा नहीं आता। सीखने की परिभाषा ये कभी भी कभी कदार आता है। शिक्षण एवं अधिगम में संबंध, शिक्षण किसे कहते हैं, अधिगम किसे कहते हैं, दोनों की परिभाषाएं प्लस दोनों में संबंध आपको अच्छे से तैयार कर लेना, गारंटी वाला प्रश्न फंसेगा, ठीक है। अधिगम की परिभाषा ये तो हंड्रेड परसेंट फंसता ही फंसता हमेशा, ठीक है। अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक ये भी महत्वपूर्ण है। अधिगम की विधियाँ ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। तो इसका उत्तर नीचे दिया गया, आपको पढ़ लीजिएगा, समय ज़्यादा है नहीं इसलिए हम एक्सप्लेन नहीं करेंगे, बाकी हम आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दे रहे हैं। समायोजन के लक्षण, समायोजन थोड़ा क्वेश्चन एक आएगा। भाषा विकास के बारे में समय तो पढ़ लीजिएगा। शैशवावस्था का क्या मतलब होता है, ठीक है, ओके, तो इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। तो इसी प्रकार के प्रश्न आपको आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। बाकी आपको हम मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। और ये पूरी की पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो हमारे Telegram व्हाट्सएप से ज्वाइन होकर प्राप्त कर सकते हैं। जो छात्र में मैसेज करेंगे टेली व्हाट्सएप पे उन्हें कोई पीडीएफ मिल जाएगी। और ये आपका अपना चैनल success2u तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद।